हेलो दोस्तो, स्वागत है आप सभी का, होप आप सभी अच्छे होंगे दोस्तो, आज मैं आप सब के साथ जो रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ उस डिश का नाम है स्पाइसी पनीर टिके बरगर दोस्तो, इसका टेस्ट मैंक डॉनल के स्पाइसी पनीर बरगर से भी ज्यादा अच्छा है मेरी ये रेसिपी ज़रूर ट्राइ करिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएगा आपको रेसिपी कैसी लगी तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं जिसके लिए मैं एक बाउल में हाफ कप मैदर लिया है अब हम इसमें 1 टेबल स्पून पीजा सेजनिंग डालेंगे और साथ ही 1 खोर्ज टीस्पून ब्लेक पेपर अब हम इसमें half टेबल स्पून सौल डालेंगे अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ढालके इसका थिक बेटर बना लेंगे बेटर थोड़ा थिक ही होना चीए यह नहीं तो यह पनीर पेच्छे से कोट नहीं होगा हमारा बेटर ready है अब हम इसकी पनीर की टिकी बना लेते हैं जिसके लिए मैंने पनीर को square shape में काट लिया है इतना मूटा अब हम इसे batter में डालेंगे और पनीर को अच्छे से batter से coat कर लेंगे next step में हम पनीर को bread crumb से coat करेंगे अच्छे से मैंने oil को अच्छे से गरम कर लिया है अब हम इसमें पनीर डालके fry कर लेंगे अब हम इसे पलट लेंगे और दूसरी साइट से भी गूल्डन एंड क्रिस्प कर लेंगे हमारी टिक्की फ्राई हो गई है अब हम इसे प्लेट पे निकाल लेंगे अब हम स्पाइसी चिली सॉस की तियारी करते हैं जिसके लिए मैंने 5-6 लाल मिर्च को 15 मिंट के लिए करम पानी में भिको लिया था अब हम इसमें 2-3 लक्सं की कलिया भी डालेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे हमारा पेस्ट रेड़ी है अब हम 3 टेबल स्पून मियोनीज में 1 टेबल स्पून चिली पेस्ट डालेंगे और इस अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमारी स्पाइसी चिली डिप रेडी है अब हम बर्गर रेडी कर लेते हैं जिसके लिए मैं बंस को थोड़ा टॉस कर लोगी तवे पे थोड़ा सा गही लगा के मैं दोनों साइड से 30 सेकिंड के लिए बंस को सेख लूँगी अब हम बंस पे लेटस रखेंगे अब इस पे पनी टिकी रखेंगे अब हम इस पे ये स्पाइसी चिली सॉस रखेंगे 1 एड़ाफ टेबल स्पून अब हम इस पे स्लाइस किये हुए टमाटर रखेंगे तीन से चार पीस और साथ ही स्लाइस करी हुई प्यास तीन से चार पीसे रखेंगे अब हम इस पे एक चीज स्लाइस रखेंगे और इसे दूसरे बंद से कवर कर देंगे हमारा बर्गर रेड़ी है दोस्तों अगर आपको मेरी एड़ेस्पी अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक जरूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ जरूर शेयर करिएगा और मेरी इस चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए रेगलर अपडेट्स के लिए थैंक्स फॉर वाचिंग बाई